चलिए, दिफ्रेंचेल जा मेट्री में next chapter है, आपका fourth chapter है रिमानियन मेट्रिक अग्रिस्टोफल सिंबल रिमानियन मेट्रिक अग्रिस्टोफल सिंबल लगा लीजे, very most important रिमानियन मेट्रिक एंड क्रिस्टोफल सिंबल बहुत इंपोर्टेंट चैप्टर है टेंसर अलजेब्रा, रिमानियन मेट्रिक और इसके बाद वाला ये तीन चैप्टर स्कोरिंग है बहुत इंपोर्टेंट है पहली हेडलाइन डालिए इसमें रिमानियन मेट्रिक रिमानियन मेट्रिक रिमानियन मेट्रिक ढंक से पढ़ियेगा यहां से बहुत इंपोर्टनिट अब हो रहा है ठीक है मतलब अगर आप यह समझ लीजें कि आप डिफरेंशल जेमेट्री में नंबर पाना चाहते हैं टेंसर अलजेब्रा रिमानियन मेट्रिक इसके बाद वाला चैप्टर इन तीनों को रट्टा मार लीजें क्योंकि सेक्शन बी से अपने आप से बहुत उमीद करके मत चलियेगा सेक्शन भी जब शुरू होता है तो बच्चे सिरु पे हाथ रखके बैठते हैं बहुत टफ है ठीक है लेकिन उसको भी कोशिश की जाती है खेल खेल में पढ़ाने की उमीद यही करते है कि आज आएगा उसमें कर्विन स्पेस में चैप्टर होता है फर्स्ट फंडामेंटल फॉर्म सेकेंड फंडामेंटल फॉर्म तीन चैप्टर उसमें बहुत इंपोर्टेंट है ठीक है तो यहां मतलब यह सब सेक्शन एजी है पढ़ने योग यह है तो इसको धंग से पढ़िए था पहला आपको डलवाया गया है रिमानियन मेट्रिक पहले तो यह बताएए मेट्रिक का अर्थ क्या होता है मेट्रिक स्पेस पूरा पर डाला आप लोगोंने मेट्रिक का अर्थ क्या होता है मेट्रिक का शाब्दिक अर्थ होता है मीटर मीटर क अर्थ होता है distance तो एक बात तो ये clear हो गई कि इसमें कहीं न कहीं distance को find out करना है ठीक distance find out करने के लिए we have two minimum two points आपको दो बिंदूओं की जरूर पड़ेगी पहला point हम माल ले रहे है कि ये हमारा n dimension space है vl ध्यान से सुनिएगा सब बातों को two dimension में study करते है तो किसी point का coordinate x y लिखते है ठीक three dimension में study करते हैं तो x y z लिखते है four dimension में x1 x2 x3 x4 लिखते है five dimension में x1 x2 x3 x4 x5 लिखते है n dimension में x i लिखेंगे जहां i का मान होगा one two three dash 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 n तभी इसका जो coordinate होगा वो मिलेगा आपको x1, x2, x3, dash, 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 xn यह कोई एक point हो गया चोकि distance या metric दो बिंदूओं के बीच की होती है तो दूसरा point हम मान रहा है x i plus d x i x i plus d x i तो यह भी coordinate हम लिखाएगा हमारा x1 plus dx1, x2 plus dx2, x3 plus dx3 और ऐसे बढ़ते-बढ़ते xn plus dxn यह दो points हमने ले लिए end dimensional space vn में metric मतलब इनके बीच की distance निकालनी है तो कहा गया कि अगर इसके बीच की distance ds मान ली जाए तो ds square is equal to gij dxi dxj होता है ds square is equal to gij dxi dxj होता है जहां i और j का मान n dimension होने के कारण वन से n तक vary करता है ठीक है इसको बोलते है metric चूकि यह metric इस तरीके से निकाली जाती है इसलिए इसको बोलते है remanian metric क्या कहते है remanian metric एक fix सवाल है कहते हैं किसी भी class में आपसे पूछा जाता है हमको लगता हमने BSE third year के वाईवा में भी बताया है MSE के वाईवा में भी बताया था हर साल हमको लगता है वो question पूछा जाता है difference between euclidean metric and remanian metric pet question है यह euclidean metric और remanian metric के बीच की difference को समझाओ euclidean metric होता है ds square is equal to chronicle delta del ij dxi dxj और remanian metric होता है ds square is equal to gij dxi dxj जहां chronicle delta का मान आपको पता है 1 होता है 0 होता है 1 तब होता है जब i is equal to j यह तब होता है जब i does not equal to j fix question है यह एकदम difference between remanian metric and euclidean metric remanian metric is ds square gij dxi dxj and euclidean metric is ds square is equal to chronicle delta ij dxi dxj जहां chronicle delta का मान इस तरीके से लिखा जाता है अब हम सिद्ध करेंगे इसमें कि यह हमारा मेट्रिक टेंसर केहेंगे यह हमने लगभग चैप्टर का साराण शाप को बता दिया ठीके क्या क्या बताया सबसे पहले मेट्रिक में भी खास तरीके से डिफाइन किया गया था तब आप उन्हें उसको एकलूडियन मेट्रिक काहता मतलब किसी भी मेट्रिक का अगर कोई नाम पढ़ता है तो वो किसी ना किसी तरीके से डिफाइन की गई होती है और उसी mathematician के नाम पे उसको define कर दिया जाता है अगर आप लोग भी मानलीजे थोड़ा सा बड़े हो गए, senior हो गए हाना कोई खोजबीन करने निकले और आप लोगों ने सोचा कि इदो बिंदूओं के बीच की दूरी आम किसी special तरीके से बता सके तो मानलीजे उसको कह सकते हैं अमरिता मेट्रिक, अंकिता मेट्रिक, हाना कहा जाएगा ना तो आपके नाम पे कहा जाएगा तो ठीक इसी तरीके से क्या हुआ कि N-dimensional space में किनी दो points को लिया गया पहला point लिया गया XI, दूसरा point लिया गया XI plus DXI, यह coordinates थे इसके बीच की दूरी वो हमने मानला DS है तो DS को Riemannian ने इस तरीके से define किया DS square is equal to Gij DXI DXJ चुकि Riemannian ने define किया, इसलिए इसको Riemannian metric कहा गया अब हम यह सिद्ध करके दिखाएंगे कि यह covariant symmetric tensor है second order का covariant second order का tensor दिखाने के लिए दिखा देंगे कि यह law of transformation को क्या कर रहा है satisfy, जैसी law of transformation को satisfy करेगा वो tensor हो जाएगा चुकि index नीचे की तरफ आएंगे तो covariant हो जाएगा नीचे की तरफ दो बार आएंगे तो covariant tensor of second type हो जाएगा फिर दिखा देंगे यह symmetric होगा symmetric होगा मतलब gij is equal to gji जैसी हम यह बात proof करेंगे उस दिन के बाद से gij को हम fundamental metric tensor बोलेंगे ठीक है, बलब pet question fundamental metric tensor के बारे में क्या जानते हो तो कहिए fundamental metric tensor is denoted by gij where gij is covariant symmetric tensor of second kind या second order यह gij की परिभाशा होती है, ठीक है, उसके बाद से अब से यह नाम शुरू होगा और यह नाम जब तक काफी किताब नहीं खतम हो जाएगी तब तक चलेगा इसको कहते है fundamental metric tensor फिर पूझा जाता है difference between Riemannian metric and Ecclundian metric तो कहिए Ecclundian metric is equal to ds square is equal to del ij dxi dxj where del ij is chronicle delta which taken the value like this, ठीक है, यह पूरा का पूरा description है और Riemannian metric और Ecclundian metric के बीच में हमको लगता है difference लगभग 95% teachers पूछते है तो यह मान के चली यह वाइवा में आपसे पूछा जाएगा ही जाएगा कि इन दोनों में क्या difference होता है, ठीक है, लिखिए यह वाला, पढ़ा होगा आपने नहीं, metric space में dxi dxj मैंने कभी नहीं use किया है इसी में पढ़ा है आप लोगोंने, जो भी पढ़ा है, इसके इलावा कहीं नहीं पढ़ा है लिखिए, Riemannian metric में लिखिए, the distance the distance ds the distance ds, यह लिखा है the distance ds between the points between the points comma, whose coordinate whose coordinate in any system whose coordinate in any system are whose coordinate in any system are xi and xi plus dxi xi and xi plus dxi for every comma दे के लिखिएगा for every comma दे करके for every i is equal to one, two, three, dash, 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 n is given by is given by x में i कहां होता है, उपर की नीचे हमेशा और हमेशा उपर होता है is given by यह लिखिए ds square is equal to कुछ तीरा-तीरी बनाके मत लिखिएगा बस कीदे सीदे फॉर्मूला लिखिए ds square is equal to gij dxi dxj for every i, j is equal to one, two, three, dash, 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 n हो क्या है नीचे से लिखिए where इसको डाल ली जेगा equation number one इसको डाल ली जेगा equation number one नीचे से लिखिए where where the coefficient gij where the coefficient gij are function of coordinate r a-r-e-r function of coordinate x i x i and the determinant and the determinant g is equal to देखिएगा आपको शुरुवात में एक बार हम बताये थे कि gij j एक determinant होती है जिसमें number of rows आई होती है number of columns j होते है मतलब n x n की एक determinant होती है तो determinant की value किसके बराबर आई g के बराबर आई और ये कभी भी 0 के बराबर नहीं होनी चाहिए आपको पता है अगर कोई भी determinant non-zero है तो आप उसका inverse निकाल सकते है हाना कोई भी determinant का inverse केवल तब निकलेगा जब वो determinant की value non-zero हो inverse का मतलब होता है 1 upon g तो 1 upon g केवल तब निकलेगा जबकि g हमारा 0 के equal ना हो इसंट clear लिखिये and the determinant ये g is equal to determinant gij does not equal to 0 and the determinant g is equal to mod me gij does not equal to 0 फि निचे से लिखिये the quadratic differential form the quadratic differential form the quadratic differential form ये equation quadratic है क्यों? क्यों quadratic है? अच्छा quadratic क्या होता है? quadratic equation का मतलब ax square plus bx plus c मतलब जो variable होता है उस पे maximum power कितना होता है? 2 यहाँ variable कौन है? यहाँ variable है dxi क्यों क्यों क्योंकि यही तो आप change कर रहे है dxi का मान अलग-अलग लेते जाएंगे तो अलग-अलग point मिलता जाएगा तो variable कौन कर रहा है? dxi यहाँ dxi कितनी बार आया है? 2 मतलब उसका power कितना हो गया? 2 maximum power कितना हुआ? 2 इसलिए यह quadratic equation है बहुत से बच्चे इसको देखते हैं यह नहीं है variable quadratic होना चाहिए variable कौन है? dxi dxi कितनी बार आया है? दो बार that is dxi का square तो जो square है जो 2 है वो quadraticness को represent करता है ठीक है? लिखें the quadratic differential form the quadratic differential form given in equation 1 given in equation 1 given in equation 1 is called the Riemannian metric is called the Riemannian metric बताया था मैंने यहाँ पे इसको क्या बोला जगता है? Riemannian metric हाना? is called the Riemannian metric OR और दूसरा नाम लिखें इसका OR line element line element line element line element line element OR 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 metric for metric for n-dimensional space OR or metric for n-dimensional space metric for n-dimensional space का मतलब n-dimension में किस तरीके से metric मतलब distance को आप find out करेंगे इस चीज को आपने evaluate किया है that is called metric in n-dimensional space clear? and such a space and such a space and such a space and such a space by this metric is called is called is called पहले अगर आपको याद आता होगा तो D को आप बोलते थे usual metric हाना R, D को बोलते थे usual metric space हाना इसको हमने क्या बोला Riemannian metric तो इसके द्वारा जो space generate होगा उसको क्या बोलेंगे Riemannian space हाना और उसमें जो हमारी geometry होगी geometry का क्या मतलब होता है कि किसी भी चीज को गर हम find out करेंगे तो इसी term में find out करेंगे volume निकालेंगे तो इसी term में वहलाब कोई भी काम इसी की help से करेंगे तो ऐसी geometry को बोलेंगे Riemannian geometry क्या कहेंगे Riemannian geometry लिखें क्या लिखा and such of space by this metric is called is called Riemannian space is called Riemannian space of n dimension Riemannian space of n dimension Riemannian space of n dimension full stop paragraph change करके the geometry the geometry which is based the geometry which is based on Riemannian metric on Riemannian metric is called Riemannian geometry is called Riemannian geometry is called Riemannian geometry of n-dimension of n-dimension of n-dimension full stop the tensor the tensor Gij the tensor Gij is called fundamental metric tensor is called fundamental metric tensor is called fundamental metric tensor बहुत ज्यादा पूछा जाता है यह is called fundamental metric tensor which is co-variant which is co-variant क्या क्या होगा देखें co-variant होगा symmetric होगा और order कितना होगा second order which is co-variant, symmetric tensor co-variant symmetric tensor of second order co-variant symmetric tensor of second order in Riemannian space in Riemannian space R capital हाना हर जगे R capital होगा क्योंकि Riemannian एक नाम है mathematician का in Riemannian space whose reciprocal whose reciprocal is given by whose reciprocal is given by बता पाएगा कोई आप लोगों में reciprocal क्या होता है इसका देखें G I J का जो reciprocal होता है बताए थे जब determinant पढ़ा रहे थे तो तो उसको G I J से represent करते है G I J का reciprocal को G I J से represent करते है मतलब G I J is equal to उसका मान होता है co-factor of G I J in G upon G जैसे हमने एक determinant बना दी A11 A12 A13 A21 A22 A23 A31 A32 A33 इसका हम reciprocal जानना चाहते हैं तो इसके reciprocal को हम लिखेंगे A12 इसके reciprocal को लिखेंगे A12 represent कैसे करेंगे G I J के reciprocal को G I J से represent करते है मतलब अगर ये नीचे है तो इसका reciprocal उपर अगर ये उपर है तो इसका reciprocal नीचे चुकि ये नीचे था तो इसका reciprocal उपर मान क्या होगा उसका तो कहेंगे co-factor of A21 in A upon A इसका co-factor निकालो co-factor निकालने के लिए इसको ढग देते है इसको ढग देंगे ये आपको एक determinant मिलेगा determinant क्या मिलेगा A21 A23 A31 A33 Isn't clear ये मिलेगा आपको इसी को solve करेंगे चुकि आपको पता है plus, minus, plus ये पूरा जो भी आता है किस sign के साथ आता है negative तो इसकी value मिलेगी is equal to 1 by A को मैंने बाहर कर दिया negative sign यहां से आगया आगे की तरफ बचा हुआ टर्म है आपका A21 A23 A31 A33 इसको solve कर लेंगे solve करना आप जानते है पहले इसका multiply करेंगे उसके बाद minus के साथ इसका multiply करेंगे ये इस टर्म का reciprocal कहलाएगा बतलब आपको reciprocal निकालने के लिए पूरा procedure करना पड़ेगा अगर इसका reciprocal चाहिए होगा तो इसके reciprocal को हम लिखेंगे A31 से नीचे था तो reciprocal उपर उपर होगा तो reciprocal नीचे अब कहते हैं इसका co-factor लेंगे co-factor लेने के लिए इसको इसको डग देंगे ये determinant आपको दिख रहा होगा इसको solve कर देंगे plus minus plus plus के साथ ही होगा इसको solve कर लिजे इसका multiply इसमें multiply करेंगे तो आपको मिलेगा A21 A32 A22 A31 देख लिजे A21 A32 minus A22 A31 upon इसका mod value that is A तो ये reciprocal निकालने का तरीका होता है तो कोई भी अगर tensor है तो उसका reciprocal नीचे होगा तो उपर चला जाएगा उपर होगा तो नीचे आजाएगा co-factor निकालते हैं upon G कर देते हैं बस ध्यान रखिए reciprocal का तभी निकलेगा जब G does not equal to 0 ये आपने हमने determinant के खुब पढ़ा है reciprocal केवल तभी निकलेगा जब G does not equal to 0 clear है आगे बढ़े चल ये निकले whose reciprocal is given by ये formula होता रही है ये मुक्ता थे बढ़ा है ये मुक्ता बजकी मुक्ता मुफ निकले की निकले की बटुए अन्यर डेओर भी आप। तबुब देल आप वे हैं जाँ बद। हो गया भई हो गया आगे बड़े हो गया आगे बड़े चलिए next अब लिखिए अभी हम आपसे जिक्र कर रहे थे थोड़ी दर पहले कि इसको हमको क्या-क्या दिखाना है covariant symmetric tensor of second kind या second order जैसे आप इती सारी बाते दिखा देंगे इसको हम fundamental metric tensor कहने लगे अब हम लोग बारी बारी से यह सारी चीज़र दिखाएंगे ठीक है लिखिए नीचे से लिखिए since the differentials since the differentials differentials किसको कहते है भई सोचिए बताइए जो differentiate हो जाता है उसको differential कहते है अगर इस term में आप देखें तो x i और x j variables से आपने उसके आगे d लगा दिया that means वो differentiate किये जा सकते है तो equation number one में differentials कौन कौन होगा d x i और d x j होगे clear है लिखिए since the differentials d x i since the differentials d x i are component of a are component since the differentials d x i since the differentials d x i are component of are component of contra variant vector are component of contra variant vector and the quantities and the quantities and the quantities चली देखें इसको आपने कहा कि ये contra variant vector है दादी के पाल जाईए दादी के पाल जाईए उतारीए जबादी सब्सक्राइ जाई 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 इसको पीई जाई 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 सब्सक्राइगए जाई सब्सक्राइर में जाई जाई सब्सक्राइर चीज तो क्या आपसे कहागे आए यह contra variant vector है ठीक है यह दोनों हमारे कैसे vector है contra variant अच्छा जो metric होता है आपको पता है दो point के बीच की जो हमेशा distance होती है वो constant होती है जालते की नहीं है बात पूरे ब्रह्मांड में किनी भी दो वस्तों के बीच के distance ले लीजे वो हमेशा constant होती है कभी सुना है variable है दो लोगों की बीच के distance हमेशा दो लोगों के बीच की डिस्टेंस कैसी होती है constant यहाँ पर हम लोग constant को बोलते है scalar invariant constant को क्या बोलते है scalar invariant किनी भी दो बिंदुगों के बीच की दूरी हमेशा और हमेशा कैसी होती है constant होती है उसी को हम लोग यहाँ इस भाशा में क्या कहते है बीच के आप distance निकालते थे तो आपको पता है कि वो distance हमेशा कैसी होती थी constant होती थी ठीक है, constant को dg की भाशा में हम लोग scalar invariant कहते हैं, क्या कहेंगे scalar invariant, उसी बात को लिखवा रहे है लिखिए and the quantities ds square ds square एक पेच छोड़ के लिखिएगा ds square bracket में लिखिए from its nature from its nature from its nature bracket बन is a scalar invariant is a scalar invariant is a scalar invariant क्या कहा गया कि दूरी का तो nature ही यही होता है कि वो हमेशा constant होती है और dg की भाशा में हम लोग उसको क्या बोलते है scalar invariant हमेशा और हमेशा यह कैसा होगा scalar invariant is a scalar invariant therefore therefore अब ज़रा बलाक गोट पे देखिए ताकि समझ मैं है यह scalar invariant है scalar invariant होने का मतलब ds square is equal to ds bar का square क्यों? scalar invariant के लिए हम आपको 3-4 बाते बताए थे पहली बात बताए थे कि अगर वो scalar invariant है तो बार वाला टर्म बिना बार वाले टर्म के बराबर होगा दूसरी बात हम आपको बताए थे कि इसमें delx by delx के term नहीं आएंगे तीसरी बात हम आपको बताए थे यह index free होगा इसमें कोई भी index नहीं होगा चौती बात हम बताए थे कि इसकी value constant होती है यह fix होता है चार बाते हमने आपको समझाए थे हम कहें तो चार में से delx के term नहीं आए है that is scalar invariant चौता constant होता है that is scalar invariant ठीक है यह scalar invariant है तो अगर इससे मान लिखा जाए तो क्या मिलेगा ds square की जगे gij dxi dxj और इसकी जगे g bar ij dx bar i dx bar j isn't clear यहां तक कोई दिक्कत क्या मतलब हुआ कि यह xi coordinate system में है यह भी xi coordinate system में है और यह दोनो x bar i coordinate system में है तो हम मान लेंगे कि gij is a fundamental metric tensor in xi coordinate system and g bar ij is the fundamental metric tensor in x bar i coordinate system इसका नाम ही है fundamental metric tensor अबसे इसको आप कुछ नहीं जानते हैं बस यहीं जानते हैं कि यह fundamental metric tensor है ठीक है बतलब इसलिए चाप्टर बहुत important है क्योंकि इसमें आपने एक नए शब्द को शुरू किया define करना और यह जब तक किताब नहीं खतम होगी तब तक चलेगा इसको बोलते हैं fundamental metric tensor क्या का जाता है fundamental metric tensor ठीक है लिखिए therefore if g bar ij therefore if g bar ij therefore if g bar ij be the corresponding functions be the corresponding functions be the corresponding functions in the variable x bar i in the variable x bar i then then यह दो नो लाइ यह जो हम आपको यह पूरी थियरी लिखवाएं न इस थियरी में से चार नंबर का question आता है चार नंबर में कुछ भी पूछ लेगा कई बार पूछ लेता है कि show करो कि co-variant tensor second order का कई बार कहएगा show करो कि यह symmetric होता है तो इसी में से खंगाल के आपको लिखना पड़ेगा जो में लिखवा रहे है परग्राफ चेंज करकर रहे है ठीक है हो जाए तो बताएगे अगर हो गया आपका हो गया देखिये इसको मैं पहले लिख रहेंगा चीक है जी बार आई जे डी एक्स बार आई डी एक्स बार जे इस इक्वल टो डमी इंडेक्स है किसी अदर इंडेक्स से चेंज कर सकते है बस शर्ते वो उस टर्म में ना आया हुआ हो अबी से हम चेंज कर रहे है अबी से चेंज करेंगे तो मिलेगा जी ए बी डी एक्स ए डी एक्स बी क्लियर दिस इंप्लाइस देट जी बार आई जे डी एक्स बार आई डी एक्स बार जे इस इक्वल टो अभी जस्ट आपने ये तीर बना के लिखा कि ये दोनों कंट्रावेरियंट वेक्टर है इफ दीज आर कंट्रावेरियंट वेक्टर देन दे मस्ट बी सैटिस्फाई लॉउफ ट्रांस्फोर्मेशन लिखवाईए इसके लिए लॉफ ट्रांस्फोर्मेशन डी एक्स से के लिए law of transformation लिखेंगे तो यहाँ पे भी आएगा dx, बार नहीं है तो यहाँ पे क्या आएगा बार, एक index है तो एक बार हम delx by delx लिखेंगे पहले इसको balance करेंगे उपर की तरफ a नीचे की तरफ बार के साथ i, इसके लिए लिखेंगे and dxb is equal to dx बार नहीं है तो यहाँ पे बार, जे एक index आया है तो delx by delx इसको balance करेंगे b, इसको balance करेंगे j clear? value को put करेंगे तो आएगा g, a, b dxa का माल लिख रहे है dx bar i del x a del x bar i दूसरा dx bar j del x b upon del x bar j कोई दिक्कत यहां तक में? थोड़ा सा adjust करा दीजे adjustment करेंगे तो आपको मिलेगा this implies that g bar i d x bar i d x bar j is equal to यहां पर आपके पास आएगा g, a, b पहले हम non-bar वाले टर्म्स को लिख रहे हैं, non-bar ठीक है? del x a upon del x bar i del x b upon del x bar j साथ में आएगा dx bar i dx bar j isn't clear? सब टर्म्स को इधर ले आईए जो common दिख रहां उसको बाहर कर दीजे मिलेगा this implies that g bar i j minus g a, b del x a upon del x bar i del x b upon del x bar j common terms are dx bar i dx bar j is equal to 0 अभी जस्ट आपने का these are arbitrary contravariant vector since dx bar i and dx bar j are an arbitrary vectors ये दोनों arbitrary vectors हैं तो इसका मतलब होगा कि ये दोनों कभी भी 0 के बराबर नहीं होगे 0 के बराबर नहीं होगे तो मिलेगा this implies that g bar i j minus g a b del x a upon del x bar i del x b upon del x bar j is equal to 0 and the reason behind this कि ये कभी भी 0 के बराबर नहीं होगा this implies that g bar i j is equal to g a b del x a upon del x bar i del x b upon del x bar j अगर आप देखें तो मेरे हिसाब से दोनों तरफ इंडेक्स बराबर है मतलब law of transformation क्या हो रहा है satisfy इदर की तरफ बार है तो बार को count करेंगे दोनों बार नीचे आए है नीचे आए है तो उसका मतलब ये एक टेंसर होगा किस टाइप का 0,2 0,2 कहने का मतलब g bar i j is a co-variant tensor of second order एक चीज़ आमने प्रूफ कर दी अब हम दिखाएगे कि ये symmetric होगा चीक है तो examination में आता कैसे आया का proof that fundamental metric tensor g i j is co-variant tensor of second order तो आपको ये पूरा प्रूफ करना पड़ेगा जो मैंने यहां से आपको लिखवाया है paragraph change करके paragraph change करके आपको मैंने लिखवाया होगा since the differential d x i r component of contra-variant factor से हाना यहां से आपको पूरा ये लिखना होगा तब जाकर के आपको two marks ये three marks से मिलेगा फिर इसी तरह से पूछता है show that the fundamental metric tensor gij is symmetric symmetric वाला part अभी आगे कराएंगे ठीक है? लिखिए कहां तक लिख़ा है आप लोगों ने? यहां तक लिखिए है ना? नीचे से लिखिए since since i and j in lhs are dummy index since i and j in lhs यह देखे i और j lhs में dummy है तो उसको हमने किसी other index से change कर दिया since i and j are dummy index in lhs therefore therefore यह line होता रही है यहाली लिखिए हो गया वई? यहां तक हो गया? नीचे से लिखिये Since DxA and DxB are the component of an arbitrary aNN arbitrary Since DxA and DxB are the component of an arbitrary Contra-variant vector Contra-variant vector Then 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 They must be satisfy law of transformation Then They must be satisfy law of transformation Then Then They must be satisfy law of transformation Hence The above equation becomes Hence Hence The above equation becomes Hence The above equation becomes देखे यह लाइन लिखिये है यह पूरा लिखना है ठीक है? अंज तक उतार लीज़े कि अंज गल कि अंज तकर प्चसाओब computer यह बचाब यह लुआए यह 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 कि अंज बचस्ण कि अंज शभयो 5 9 10 9 9 10 10 झाल झाल अपनों की टाइमिंग कल से थोड़ी चेंज होगी क्योंकि सर को भी कॉलेज जाना रहता है हमको भी कॉलेज जाना रहेगा कल से उनको वही हो रहा था जा कि कब तक जो है नागा किया जाएगा तो हमके थोड़ा सा चेंज कर देंगे, एक दो घंटा कुछ आगे बढ़ा देंगे, ठीक है? मॉर्निंग में इसलिए नहीं रख रहे हैं क्योंकि एक तो आपकी क्लास रहती है और जो भी कॉलेजेस की ओनलाइन क्लास चल रही हैं, सब मॉर्निंग में चल रही है तो आपको लोग का तो क्लाश करेगा ही करेगा, इसके लावा जो ऑनलाइन के बच्चे हैं, उनका भी क्लाश कर रहा है ठीक है, तो वो बहतर यही समझा गया, कि जो एक ग्यारा बज़े से चल रही है, इसको एक बज़े से कर लिया जाए तब तक हम लोग सुबह दस बज़े से लेकि एक बज़े तक अपना कॉलेज निप्टा भी चले हैंगे अभी सर आते हम टाइम डिसकस कर लेते है, अचली कई दिन से हम लोगो KALL-EJ जा नहीं रहे थे, मेरे तो जो सर है उनको तो कॉरोना हो गया था, तो वैसी हम निग जा रहे थे जिनके अंडर में हम रिसर्च कर रहे है उनको कॉरोना हो गया था झाल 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 हो गयां? आगे पड़े? आप लोग का हो गयां? झाल झाल जाल of co-variant tensor of second order clear अब हम लोग दिखाएंगे कि यह symmetric है symmetric कैसे दिखाएंगे अब हो देखिए अगर आपको ध्यान आ रहा हो तो हमने पिछले chapter में एक theorem कराया था कहा गया था कि किसी भी co-variant tensor of second order या contra-variant tensor of second order को दो tensors किसम के form में लिख सकते हैं जिसमे एक symmetric होता है एक excuse symmetric कुछ याता है या तो यहाँ पे अगर gij component of co-variant tensor है तो हम इसको भी sum of two tensors के form में लिख सकेंगे एक symmetric होगा दूसरा excuse symmetric ज़रा देखिए half gij plus gij लिख सकते हैं half gij gij मिल करके 1 by 2 2 into gij 2 से 2 कट जाएगा वापस सब gij क्या होगा ठीक है this implies that gij is equal to half gij plus gji minus gji plus gij कट जाएगा वापस सब्सक्राइगा मिल जाएगा this implies that gij half gij plus gji plus half gij minus gji i j जिसमें से एक सिमेट्रिक होगा दूसरा इस क्यों सिमेट्रिक होगा इतने में कोई डाउट लिखिए line change करके लिखिए जाएगा जाएगा since gij are the component of since gij are the component of covariant tensor of second order since gij at the component of covariant tensor of second order hence it can be written as hence it can be written as उदारी हो तीनो लाइन उदारी हो ये, ये, ये प्रॉक करके लिए सम पिंट ये, ये, बी हुआचा हुआ, बी standardized ज्टिक को अन्टिति हो अतार को अन्टिक कि आंग निचे सा लिखिये इस इंपिलाइस that gij is equal to capital A जो खोड़ती हम जो लिखिये जिस इस इंपलाइस that gij is equal to capital A plus capital B वेर capital A बराबर half gij plus gji and b बराबर half gij minus gji एक symmetric होगा, दूसरा क्या होगा? isq symmetric आपको पता है, plus वाला symmetric होता है और minus वाला isq symmetric is a component of इसी के नीचे से is a component of is a component of symmetric and skew symmetric is a component of symmetric and skew symmetric tensors of second order respectively tensors of second order respectively tensors of second order respectively जरा इसको डालिएगा equation number next equation number बोलिए 2 इसको डालिएगा 3 इसको डालिएगा 4 इसको डालिएगा 5 2345 इसको डालिएगा equation number अँँः दीवी लोग धस रहीगे 2345 ठीक है अब देखिए equation number 5 को लेकर के चलते हैं अगर equation number 5 में dxi dxj का multiply करें तो देखते हैं क्या मिलता है equation number 5 के हम बात कर रहे हैं ठीक है नीचे से लिखिए now now from equation 5 now from equation 5 we get now from equation 5 we get ठीक है b dxi dxj is equal to half gij minus gji dxi dxj कोई दिक कर हमने b में दोनों तरफ dxi dxj का multiply कर दिया चीक है is equal to 1 by 2 gij dxi dxj minus 1 by 2 gji d x d x d x j चीक है उतारी है था कक्ष प्हिषए थाओ प्हाओ थाओ झाओ हुआ थाओ झाओ थाओ क्षाओ प्हाओ झाओ झाल झाल देखें B D X I D X J is equal to 1 by 2 G I J D X I D X J minus 1 by 2 G J I outer product commutative law को satisfy करता है तो D X I D X J की जगे D X J D X I लिख सकते हैं ठीक है outer product commutative लोगों क्या करता है satisfy फिर देखें B D X I D X J is equal to half G I J D X I D X J minus dummy index dummy index को आपस में interchange किया जा सकता है I की जगे J कर दीजे J की जगे I कर दीजे तो 1 by 2 G J की जगे I B is equal to 0 since D X I is an arbitrary contravariant vector ठीक है तो ये इस बात को बताता है कि इसमें B का कोई रोल नहीं है B का कोई रोल नहीं है मतलब B क्या कर गया vanish कर गया B vanish कर गया तो केवल कौन बचा A A हमारा symmetric है मैंने भी निक्वाया है कि A कैसा है symmetric B कैसा है SQ symmetric A symmetric है तो G I J भी क्या हो जाएगा symmetric हो जाएगा अगर A symmetric है तो G I J भी क्या हो जाएगा symmetric हो जाएगा ठीक है उतारिये वहां तक यहां से लिकिए यहां तक उतारिये बस अभी यह ख़तम करके खुब बढ़ाई है metric space आज कहां रहे गया थे भई मैं कालेश दिया थे आएगिशन हो गया क्यों तो अगर अगर ऐसी बात रहा कर तो बता दिया क्रेक लास फोड़ा पूस बढ़ा दिया कल से कलास की कालेश मीचा जेएगा बताएं सब तो ऐसा की जी में पीचा साम कर दिया की जी सुब़े पर से को ने सुब़े तो उनका उपन रहता है साम को में चार दिया तीन बज़े से नहीं आप आएंगे तीन से छे अरे तुरका कॉलेज है दो से आप कह रही है वो तीन से ही ने तयार हो रहे है कहा ना है दो मैं तक कॉलेज है तो इंगार है दो बज़े तक कॉलेज है ये अच्छा रुकी एक में अबी क्लास ओँर जाण करते हैं हो गया यहां तक नई नई तक कॉलेज शुरू हो रहा है उनका सबी का शुरू होगा अभी नहीं शुरू होगा दिवाली के बाद 10 दिन से शुरू होगा वो चीज तो होनी है कॉलेज तो शुरू होना ही होना है दिवाली के बाद से शुरू होगा यसा उनिवर्स्टी का नोटिस दिवाली के बाद का है तो दिवाली में कितना दिन है, साथ दिन बच्चा है, फिर तोपिन होना ही होना है हो गया पहीं बीज इक्वल टू जीरो तक हो गया यहां तक लिक करके बताईए हमको हो गया है आप लुक्त हो गया है, नीचे से लिखिये Hence, there is no contribution Contribution का मतलब होता है योगदान ठीक है, इसका मतलब skew symmetric part का इसमें कोई भी योगदान नहीं है क्योंकि वो पहले ही क्या हो जा रहा है, जीरो हो जा रहा है Hence, there is no contribution Hence, there is no contribution of skew symmetric part of skew symmetric part of skew symmetric part bracket मिल के, that is capital B that is capital B bracket 1 in in gij in gij in gij, मतलब gij में skew symmetric part का कोई भी contribution नहीं क्योंकि वो क्या हो गया इन gij, only the symmetric part is effective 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 के वल कौन effective है? symmetric part तो अगर यह symmetric होगा तो यह भी क्या हो जाएगा? symmetric हो जाएगा only the symmetric part is effective fully stop hence we can say that hence we can say that hence we can say that the tensor gij is symmetric hence we can say that the tensor gij is symmetric which is called which is called which is called which is called the fundamental covariant symmetric tensor which is called the fundamental covariant symmetric tensor which is called of second order which is called which is called in Riemannian metric space in Riemannian metric space टीक है लाइन चेंज करके लिखिए इट्स रेसिप्रोकल टेंसर इट्स रेसिप्रोकल टेंसर इसके रेसिप्रोकल को कैसे लिखेंगे अभी बताये थे जी आईजे में अगर आईजे नीचे तो उसका रेसिप्रोकल में कहां चला जाएगा उपर इट्स रेसिप्रोकल टेंसर जी आईजे इस डिफाइंड एस इट्स रेसिप्रोकल टेंसर जी आईजे इस डिफाइंड एस बतागे क्या होती है वैल्यू G I J is equal to co factor of G I J in G upon G लिखे जहां G कमान क्या होता है where G is equal to mod G I J does not equal to 0 हो क्या है और आज के बाद से इसको कहेंगे reciprocal fundamental metric tensor ठीक है मेंचे से लिखे is called the reciprocal fundamental metric tensor is called the reciprocal fundamental metric tensor is called the reciprocal fundamental metric tensor हो क्यों बस आज के लिए इसमेटना ही अगि